Hello friends, welcome to the channel. Friends, आज हम डिस्कस करेंगे कोहलर का सूझ या अंतर्दृष्टि का सिद्धांत। सूझ या अंतर्दृष्टि को इंग्लिश में इंसाइट कहते हैं, इसलिए इस थ्योरी का नाम इनसाइट थ्योरी ऑफ कोहलर भी है। ये थ्योरी भी लर्निंग बताती है कि कैसे होती है, सीखा कैसे जाता है, चाहे वो एनिमल्स की बात हो चाहे ह्यूमन की बात हो। तो इसके, इस इस कॉन्सेप्ट को समझने के लिए पहले हम थ्योरी भी देखेंगे। पूरी थ्योरी मैंने एक्सप्लेन बड़े आसान शब्दों में करने की कोशिश की है, बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होगी। उसके बाद हम क्वेश्चन डिस्कस करेंगे और इस थ्योरी को भी हम इसी हिसाब से डिस्कस करेंगे कि जहाँ जहाँ से क्वेश्चन बन सकते हैं उस उस जगह थ्योरी पर मैंने पॉइंट आउट किया है और बाद में हम क्वेश्चन डिस्कस करेंगे जो आपके सामने मैं दिखा रहा हूँ। ये क्वेश्चन है, एग्जाम में आए हुए हैं अलग अलग CTET UPTET में, ठीक है। तो आपकी पूरी अंडरस्टैंडिंग बन जाएगी थ्योरी पढ़ने के बाद और उस क्वेश्चन को डिस्कस करने के बाद। तो सबसे पहले क्वेश्चन यहाँ से बन सकता है कि भाई कोहलर का सूझ या अंतर्दृष्टि का सिद्धांत जो है उसके प्रतिपादक कौन थे, ठीक है। तो इसके तीन प्रतिपादक माने जा सकते हैं, ठीक है। मैक्स वर्दीमर जो थे वो सबसे पहले इन्होंने कॉन्सेप्ट दिया था इसका, सूझ या अंतर्दृष्टि का, ठीक है। और कोहलर ने उसे आगे बढ़ाया है, ठीक है। सबसे ज़्यादा काम इन्होंने किया, कोहलर ने ही किया सारा काम, तो उन्होंने तो सिर्फ एक कॉन्सेप्ट सामने रखा था और Kofka ने इनकी मदद की। कुर्ट Kofka इनका पूरा नाम था, ठीक है। तो ये तीन गेस्टाल्टवादी थे। अब ये गेस्टाल्टवादी क्या होते हैं, गेस्टाल्टवाद क्या होता है वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो तीन इसके प्रतिपादक माने जा सकते हैं, मैक्स वर्दीमर, कोहलर और कुर्ट Kofka, ठीक है। ये गेस्टाल्टवादी थे। एक और गेस्टाल्टवादी थे जिसका इस सिद्धांत में कोई रोल नहीं है, उनका नाम कुर्ट लेविन था, ठीक है। तो ये भी आप बात जान लीजिए क्योंकि क्वेश्चन ऐसे आता है कि निम्न में से कौन सा गेस्टा-, गेस्टाल्टवादी है या नहीं है, तो जो गेस्टाल्टवादी हैं आप उनको जान सकते हैं, ठीक है। वर्दीमर, कोहलर, Kofka और लेविन, कुर्ट लेविन, ठीक। अब इस तीन, तीन से, तीन लोगों में जो मेन है वो कोहलर हैं, जिन्होंने इस सिद्धांत पर एक्सपेरिमेंट किए हैं। एक्सपेरिमेंट किए गए थे चिंपैंजी पर, उसका नाम क्या था? सुल्तान। यहाँ से भी क्वेश्चन बनता है कि किस पे एक्सपेरिमेंट किया गया। अब ये गेस्टाल्टवाद शब्द क्या है? देखिए ये जर्मनी के रहने वाले थे कोहलर, ठीक है। तो गेस्टाल्टवाद जो है इसका मतलब जो है वो समग्रवाद होता है, ठीक है। समग्रवाद क्या होता है इसको समझते हैं, क्योंकि क्वेश्चन फ्रेंड्स से बनता है कि गेस्टाल्ट थ्योरी के अंदर क्या आता है, तो उसको समझिए बड़ा आसान है। देखिए गेस्टाल्ट थ्योरी कहती है whole of anything is greater than its part. क्या कि संपूर्णता ज़्यादा महत्वपूर्ण है टुकड़ों से, ठीक। इसको और आसान शब्दों में हम समझेंगे, भाई किसी समस्या को संपूर्ण रूप से देखकर हल करना आसान है या इसी से हल होता है बजाय उसको टुकड़ों में समझने के। इस बात को मैं आपको ऐसे समझाऊंगा, देखिए जैसे ये ए बना हुआ है, ठीक है, तो आप इसको समझ पा रहे हो ये ए है, ठीक है। लेकिन अगर मैं आपको ए ही समझाना चाहता हूँ और मैं बस इतना सा बनाऊँ ठीक है, तो क्या आप समझ गए, समझ पाओगे ये क्या है? नहीं समझ पाओगे। तो इसका मतलब संपूर्णता ही सब कुछ है, अपूर्णता नहीं, यानी टुकड़े नहीं। संपूर्णता से ही आप समस्याओं का समाधान निकाल सकते हो, उसको एक समस्या के रूप में आप समझ पाओगे, नहीं तो समझ ही नहीं पाओगे क्या है। ठीक है, तो इस बात को उसने इस अपने सिद्धांत में रखा है और उस सिद्धांत का मेन थीम जो है वो लाइन क्या है, ठीक है, ये परिभाषा के रूप में ही पूछी जा सकती है कि गेस्टाल्टवाद क्या मानते हैं गेस्टाल्टवादी। तो इस सिद्धांत को हम ऐसे सम, समअप कर सकते हैं, व्यक्ति अपनी संपूर्ण परिस्थिति को अपनी मानसिक शक्ति से समझकर उसे ठीक-ठाक तरीके से करना सीख जाता है। ठीक है, तो ये है मेन सिद्धांत। इसको आपको याद रखना है कि मानसिक शक्ति का इस्तेमाल करके संपूर्ण परिस्थिति को समझ के समस्या का हल निकाल लेगा। अब आगे बढ़ते हैं, नाम जान लेते हैं कि सिद्धांत के अन्य नाम क्या है, क्योंकि इससे भी क्वेश्चन बनते हैं। तो इसको हम गेस्टाल्टवाद या गेस्टाल्ट सिद्धांत भी कहते हैं। गेस्टाल्ट क्यों कहते हैं वो आप समझ गए होंगे, क्योंकि समग्रता या संपूर्णता से मतलब है। ठीक है, समग्रवादी सिद्धांत, ठीक है, गेस्टाल्ट का मतलब समग्रवादी हुआ। ठीक, पूर्णकार का भी मतलब इसी से जुड़ा हुआ है, पूर्ण से अंश की ओर। इसका मतलब है कि हम पहले पूर्ण चीज़ को देखेंगे, कंप्लीट पार्ट को देखेंगे, तब हम टुकड़ों पर जा सकते हैं, लेकिन पूर्ण रूप से देखेंगे तभी समस्या समझ में आएगी। तो जो शिक्षण सूत्र है यानी टीचिंग का मैक्सिमम है पूर्ण से अंश की ओर, वो इसी सिद्धांत से आया है। ठीक, तात्कालिक ज्ञान का सिद्धांत, क्योंकि कल्पना करके, ठीक है, जो आइडिया आता है, ज्ञान आता है, उसी से हम सीखते हैं, तो ये तात्कालिक ज्ञान है। ठीक है, इंस्टेंटेनियस होता है। अब हम इस एक्सपेरिमेंट को समझने की कोशिश करेंगे जो सुल्तान नामक चिंपैंजी पर कोहलर ने किया था। तो एक्सपेरिमेंट ये था कि एक चिंपैंजी को कमरे के अंदर बंद कर दिया गया है। उस कमरे में केले टंगे हुए हैं ऊपर, जो उसकी पहुंच से बहुत ऊपर है, हाथ नहीं जाएगा, और नीचे तीन बक्से पड़े हुए हैं। ठीक है, और अब यहाँ से एक्सपेरिमेंट शुरू होता है कि भाई केले देखने के बाद, क्योंकि केले चिंपैंजी को पसंद होते हैं, उसके दिमाग में ये आएगा कि मुझे ये खाने हैं। ठीक, अब, अब वो प्रोसेस स्टार्ट करेगा, कल्पना करेगा। ठीक है, सबसे पहले क्या करेगा, कल्पना, कि भाई उसे केले तक पहुंचना है तो कल्पना करके वो सोचेगा कि मैं ये कैसे कैसे कर सकता हूँ। ठीक है, तो कल्पना शक्ति जो होती है वो सूझ के आने पे, यानी दिमाग में आइडिया आने के लिए बहुत ज़रूरी है। तो उसने कल्पना करी कि भाई मैं एक काम करता हूँ कि इस केले तक मुझे पहुँचना है, तो मैं ऐसे तो नहीं पहुँचूँगा, तो मैं एक बक्सा रख देता हूँ बक्से के ऊपर, वहाँ तक अगर हाथ जाएगा तो ठीक। फिर उसने देखा अभी नहीं जाएगा, ठीक है, तो वो दूसरा बक्सा रखता है और दूसरा बक्सा रखने के बाद उसका हाथ पहुंच जाता है। तो पहले उसने समस्या को समग्र रूप में देखा, ठीक है, पूर्ण रूप से देखा। दूसरा, उसने जो स्टेप्स थे ठीक है, कल्पना कर रहा था, ठीक है, कि भाई इसको मैं ऐसे रखूँगा एक के ऊपर, फिर उसके बाद दूसरा रखूँगा तब जाएगा। तो उसने इन सबको एक साथ जोड़ा, है ना, रिलेट करा जो फैक्टर्स हैं, ठीक है। और जब ये वो सोच रहा था, कल्पना कर रहा था, तो कल्पना के दौरान ऐसी कल्पना करी और उसको लगा कि हाँ इसके द्वारा मैं इसको हल कर सकता हूँ या अकेले तक पहुँच सकता हूँ, तो वो अपनी समस्या को हल करने का आइडिया उसके दिमाग में बैठ गया। कल्पना करने के बाद उसको सूझ आ गई, समझ आ गई, इंसाइट आ गई उसके अंदर कि मैं ऐसे कर सकता हूँ। तो उसने कल्पना शक्ति के आधार पर संपूर्ण रूप से देखते हुए और सभी पक्षों को जोड़ते हुए इस समस्या का अचानक उसके दिमाग में ये आइडिया पूरा कंप्लीट हो गया, है ना, क्लिक हो गया कि ऐसे मैं कर लूँगा, और उसने किया, ठीक है। तो इसको अब हम समझते हैं कि इसमें क्या-क्या स्टेप्स इन्वॉल्व हुए और क्या सीखा उसने। तो इस पूरे प्रोसेस में तीन पॉइंट सामने आए। Learner perceive situation as a whole, यानी सीखने वाले संपूर्णता से, समग्रता से इस चीज़ को समझा। फिर उसके बीच में रिलेशनशिप निकाली, फैक्टर्स जो है कि भाई एक बक्सा रखूंगा तो ऐसे पहुंचूंगा। उसने संबंध स्थापित करा पूरी समस्या को हल करने के लिए, जो कि वो कल्पना से कर रहा था, ठीक है, इमेजिनेशन से कर रहा था। और फिर अचानक ही रिजल्ट सामने आया, सडन आइडिया आया कि मैं इसको ऐसे कर लेता हूँ, ठीक है। तो ये सब कल्पनाशीलता के आधार पर हो रहा है और इसे ही सूझ का आना कहते हैं। रिजल्ट का आना यानी सडन, ठीक है, प्रॉब्लम को समझ जाना और एक सॉल्यूशन निकाल लेना, इसे समझ कहते हैं, सूझ कहते हैं। जिसका पूरा आधार आपने देखा क्या था, कल्पना। उसने कल्पना करी कि मैं ऐसा करूंगा, ऐसा हो जाएगा, ऐसा करूंगा, ऐसा हो जाएगा, तो वो कल्पना करके और इस सॉल्यूशन को उसने निकाल लिया, ठीक। अब इसके शैक्षिक महत्व देखते हैं और इसी के ऊपर देखो फिफ्थ पॉइंट में जो दे रखा है तात्कालिक ज्ञान का सिद्धांत। तो ये सडन जो ज्ञान उसके दिमाग में आया, ठीक है, कल्पना करने के बाद, तो ये इसलिए इसको हम तात्कालिक ज्ञान का सिद्धांत भी कहते हैं, ठीक है। तो इसका शैक्षणिक महत्व देख लेते हैं कि भाई एजुकेशन में इसका क्या रोल हो सकता है। तो सिलेबस बनाने में ये सहायक होता है, ठीक है, कल्पना के आधार पर, है ना, कि क्या-क्या हो सकता है, कि बच्चों को क्या-क्या पढ़ाया जा सकता है, और उनको फिर फैक्टर्स को जोड़ा। पूर्ण से अंश की ओर शिक्षण सूत्र, ठीक है, कि पहले पूर्ण रूप से देखेंगे, ठीक है, उसके बाद हम जाते हैं कि फैक्टर्स को रिलेट करने में। उसके बाद हम देखते हैं कि भाई कठिन विषयों में ये काफ़ी यूजफुल रहता है, क्योंकि इसमें हम कल्पना करते हैं, सोचते हैं, अपने दिमाग का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। और इसके बाद जो महत्वपूर्ण बातें वो ये हैं, एक और प्रयोग किया गया जो अल्पोर्ट अमेरिकी साइकोलॉजिस्ट थे, उन्होंने इस सूझ एवं अंतर्दृष्टि के सिद्धांत को समझने के लिए एक और प्रयोग किया, ठीक है, और वो उन्होंने बच्चों पर किया था, 19 माह से 49 माह के बच्चों पर प्रयोग किया था कि बच्चे को बिस्तर पर बैठा दिया गया और एक खिलौना उसकी पहुंच से ऊपर रख दिया गया, ठीक है, जहां उसका हाथ नहीं जाएगा। तो बच्चा पहले ऐसे ही प्रयास करता है, ठीक है, लेकिन उसके दिमाग में यह आता है कि यार ऐसे करता हूँ, कुर्सी पास में पड़ी होती है, कुर्सी रख दी जाती है, बच्चा जो है कुर्सी उसको उसके साथ में लगाता है, उसके ऊपर चढ़ता है और खिलौना प्राप्त कर लेता है। तो मतलब यह है कि इससे भी निष्कर्ष ये निकलता है कि बालक भी सूझ द्वारा सीखते हैं, सूझ का आधार कल्पना होती है। तो यहाँ भी बच्चे ने कल्पना की कि भाई मैं इस कुर्सी को रखूंगा, इस पर चढ़ूंगा और ये मैं ऐसे काम कर लूंगा। तो कल्पना के आधार पर सूझ आ रही है, समझ आ रही है, अंतर्दृष्टि आ रही है, ठीक है। तो इससे ये निष्कर्ष निकलता है कि भाई कल्पना शक्ति जितनी होगी किसी के अंदर, ठीक है, जितना कल्पनाशील होगा उतना ही वो जल्दी सीखेगा। और उसने इस बात की पुष्टि की है कि भाई जो दार्शनिक, वैज्ञानिक या इंजीनियर होते हैं, ठीक है, ये बहुत सफल इसलिए रहे हैं क्योंकि इनके अंदर कल्पना शक्ति थी, इन्होंने कल्पना की, इमेजिनेशन बहुत करते थे, इमेजिन कर लेते किसी प्रॉब्लम को, पूरी प्रॉब्लम को देखा, इमेजिन करके वो देख लेते थे कैसे कैसे क्या क्या करना है। तो इमेजिनेशन बहुत इंपॉर्टेंट है सीखने के लिए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट इसका जो है, तो पूरी बात निकल के ये आई है कि जो इन्होंने जोड़ दिया है वो है कि सूझ द्वारा सीखना होता है। सीखना किसके द्वारा होता है? सूझ द्वारा, ठीक है। और सूझ किस पर आधारित होती है? कल्पना शक्ति पर, कि जितनी कल्पना शक्ति किसी के अंदर ज़्यादा होगी उतनी ही सूझ समझ, ठीक है, जल्दी आएगी। अब इसी एक डेफिनेशन को, ठीक है, कई बार पूछा गया है कि गुड ने एक परिभाषा दी थी इस सिद्धांत को बताने के लिए, सूझ को बताने के लिए कि सूझ है, वास्तविकता है क्या, सूझ है क्या। वास्तविक स्थिति का आकस्मिक, निश्चित और तात्कालिक ज्ञान जो है वो सूझ कहलाता है, इंसाइट कहलाता है। आकस्मिक का मतलब सडन होता है, अचानक, ठीक है, इंसिडेंटल, ठीक है, वास्तविक स्थिति का इंसिडेंटल और एक डेफिनेट और इंस्टेंटेनियस अगर कोई रिजल्ट आ जाए या कोई आइडिया आ जाए, वो जो है वो सूझ कहलाता है, इंसाइट कहलाता है, ठीक है। तो हमने इंपॉर्टेंट पॉइंट देखा, कल्पनाशीलता के आधार पर सूझ स्थापित करके सीखा जा सकता है। अब बात आती है कि ये जो सिद्धांत है किसके विरोध में था, ठीक है, क्योंकि ये किसी के जवाब में आया होगा ना, तो ये जवाब में आया था, ये विरोध करते हुए आया था त्रुटि एवं प्रयास के सिद्धांत का। त्रुटि एवं प्रयास का जो सिद्धांत है वो थॉर्नडाइक ने दिया था, ठीक है, प्रयत्न एवं भूल का सिद्धांत भी कहते हैं। तो इन्होंने कहा था कि भाई कार्य को सीखने में प्रैक्टिस एवं टाइम लगता है, सूझ समझ का कोई रोल नहीं है, थॉर्नडाइक ने ऐसा कहा था, थॉर्नडाइक ने, ठीक है। लेकिन इसका विरोध जो है किया गया किसके द्वारा? अंतर्दृष्टि एवं सूझ के सिद्धांत द्वारा, जिसमें कहता है कि भाई सूझ और समझ का ही रोल है पूरा, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट थे, इनसे क्वेश्चन बनते हैं। अब एक चीज़ को मैं आपको और दिमाग में, प्रयास और सूझ को अगर अपने दिमाग में कंफ्यूजन हो रहा है तो अलग कैसे करेंगे? देखिए साइकिल चलाना जो है, साइकिल पूरी चलाना वो एक प्रयास के द्वारा सीखा जाता है, ठीक है। ऐसा नहीं आइडिया आएगा और आप साइकिल चलाना पहली बार में सीख जाओगे। तो साइकिल चलाने का जो एग्जाम्पल है वो प्रयास है, ठीक है, प्रयास के द्वारा है। और अगर सूझ की बात को मैं आपको एक आसान आम इंसान की भाषा में समझाऊं तो अगर घंटी सामने लगी है तो उसके दिमाग में यह है कि इसको, ठीक है, दबाने से क्या होगा कि घंटी बजेगी, तो ये सूझ के द्वारा होता है, ये प्रयास के द्वारा नहीं, ठीक है। तो इसका मतलब यह है कि जो ये सूझ आती है ये किस के आधार पर आती है? कल्पना यानी इमेजिनेशन। मैं बार-बार इस पर फोकस इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि ये सिद्धांत जब पूछा जाएगा ना तो कल्पना के बारे में, इमेजिनेशन के बारे में एक लाइन लिखी हुई आएगी ऑप्शंस में, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट देखते हैं। और क्वेश्चन आंसर जाने से पहले, क्वेश्चन आंसर पढ़ने से पहले क्रिटिसिज्म देख लेते हैं कि इनकी आलोचना भी होगी, क्योंकि कोई भी सिद्धांत संपूर्ण नहीं होता है, कुछ ना कुछ कमी रह जाती है। तो इन्होंने जो बताया था उसके अगेंस्ट में बात आई है कि सभी तरह का सीखना, लर्निंग जो है इससे नहीं हो सकती। जैसे मैंने बताया भाई साइकिल चलाना आप सूझ से थोड़ी सीख सकते हो कि आपके दिमाग में आइडिया कल्पना के आधार पर सीख जाओगे, नहीं ना। तो ये इनका क्रिटिसिज्म का एक पॉइंट दूसरा है। इसमें, इसमें भी कहीं ना कहीं प्रयत्न एवं भूल, ठीक है, ट्रायल एंड एरर मेथड इसमें भी लगा होता है कि आदमी कोशिश तो कर रहा है ना, पहले एक बक्सा रखा नहीं हुआ, फिर दूसरा रख के उसने कोशिश की, तो इसमें भी प्रयत्न एवं भूल आ रहा है, ठीक है। तीसरा है सूझ जो है पशुओं और बालकों में नहीं होती, ऐसा मानना है इनके जो आलोचना करने वाले हैं, ठीक है, जो कि इन्होंने कहा था कि भाई पशुओं में और बच्चों में सूझ होती है, तो इनके आलोचनाकर्ता ने कहा कि भाई ऐसा नहीं है, सब बच्चों में, ठीक है, ये पशुओं में इंसाइट का अभाव होता है और इतनी कल्पनाशीलता नहीं होती कि वो ऐसे हल कर लें समस्याओं को, वो तो प्रयास से ही करते हैं, ठीक है। तो ये इसकी आलोचना थी। अब क्वेश्चन आंसर पर बढ़ते हैं। तो पहला क्वेश्चन आपके सामने है, निम्न में से कौन सा युग्म सही नहीं है? सीखने का उद्दीपक अनुक्रिया सिद्धांत जो है, ठीक है, वो थॉर्नडाइक ने दिया था, एसआर जो बॉन्ड थ्योरी थी, ठीक है, ये सही है। सीखने का क्रिया प्रसूत अनुबंधन बी एफ स्किनर ने दिया, बिल्कुल स्किनर ने दिया था, ठीक है। तीसरा है सीखने का क्लासिकल सिद्धांत जो है पावलोव ने दिया था। सीखने का समग्र सिद्धांत, तो जैसे कि इसको अलग नाम से पूछा गया है, वैसे तो ये अंतर्दृष्टि एवं सूझ का सिद्धांत है, ठीक है, लेकिन इसे समग्रवादी सिद्धांत या समग्र सिद्धांत भी कहते हैं। तो ये किसने दिया था? कोहलर ने, जबकि यहाँ क्या दे रखा है? हल ने। तो ठीक है, इस सिद्धांत को अलग नाम से पूछा जाए तब भी आप कर पाओगे, ठीक है, ये हमारे काम का क्वेश्चन था। दूसरा है क्षेत्र सिद्धांत निम्न में से किस वर्ग का सिद्धांत है? उससे पहले हम एक और चीज़ पढ़ते हैं कि भाई हमने बताया था आपको कि जो गेस्टाल्टवादी थे वो कुर्ट Kofka थे, वर्दीमर थे, कोहलर थे और कुर्ट लेविन थे, ठीक है। तो इसमें क्वेश्चन आया था गेस्टाल्टवाद जो मनोविज्ञान की आधारशिला किसने रखी थी, ठीक है। तो इसमें ब्रेंटनो, वर्दीमर, रूबिन और लेविन दे रखा है, तो उसके करेक्ट आंसर होंगे मैक्स वर्दीमर और कुर्ट लेविन, ठीक है। तो इसमें ऑप्शंस जो है आपका बी और डी सही होगा, ठीक। ये आया था, कब आया था ये? 19 में भी पूछा गया है, 19 दिसंबर 2016 को पूछा गया था। अब इस एक और क्वेश्चन जो है क्षेत्र सिद्धांतवाद कुर्ट लेविन से जुड़ा है, इसलिए साथ साथ इसे भी देख लेते हैं। कुर्ट लेविन भी जो है गेस्टाल्टवादी थे, ठीक है। तो क्षेत्र सिद्धांत का सिद्धांत दिया था किसने? गेस्ट गेस्टाल्टवादियों ने। तो इससे यहाँ रिलेटेड था, इसलिए हमने पूछ लिया। अंतर्दृष्टि व सोच के सिद्धांत से इसका कोई मतलब नहीं है, लेकिन ये आया हुआ क्वेश्चन है, इसको भी याद रखना। अब मेन अपने क्वेश्चन पर चलते हैं। पहला क्वेश्चन है हमारा, अंतर्दृष्टि द्वारा सीखने के सिद्धांत में कोहलर ने प्रयोग किया था, किस पे प्रयोग किया था? वन मानुषों पर प्रयोग किया था, ठीक है। दूसरा है, ठीक है, मेंटेलिटी ऑफ ऑप्स पुस्तक में 1925 में इसका वो किया है, ठीक है। जर्मन मनोवैज्ञानिक थे, ये आपको पता है, चिंपैंजी का नाम पता है, ठीक है। देखिए जिसमें नीचे दे रखा है, कोहलर के अनुसार कल्पना जितनी अधिक होती है सूझ की क्षमता का विकास भी उतना अधिक होता है। कल्पना बहुत इंपॉर्टेंट है सूझ के लिए, ठीक है। निम्न में से कौन सा मत अंतर्दृष्टि द्वारा सीखने की व्याख्या करता है? तो देखिए मत की बात आ रही है, व्यवहारवाद, संबंधवाद, ठीक है। व्यवहारवाद का मतलब बिहेवियरिस्ट थ्योरी थी, ठीक है। तो गेस्टाल्टवाद इसका समर्थन करता है। कौन सा मत अंतर्दृष्टि सीखने की व्याख्या करता है, ठीक है, गेस्टाल्टवाद, ठीक है। तो सीख ये आपको समझ गए हो। अब है सीखने के अंतर्दृष्टि सिद्धांत को किसने बढ़ावा दिया? पावलोव ने, वाइगोत्स्की ने, जीन पियाजे ने, गेस्टाल्टवादियों ने, गेस्टाल्ट सिद्धांतवादियों ने, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूझ द्वारा सीखने के सिद्धांत का प्रतिपादन थॉर्नडाइक, पावलोव या कोहलर? कोहलर ने किया, ठीक है। एग्जाम में क्वेश्चन है, और देखते हैं।
उसके बाद है कोहलर निम्न में से किससे संबंधित थे? अभिप्रेरणा का सिद्धांत, विकास का सिद्धांत, अधिगम का सिद्धांत या फिर व्यक्तित्व का सिद्धांत। तो कोहलर का सिद्धांत तो सीखने के सिद्धांत थे ना, हमने सबसे शुरू में ही स्टार्ट किया था जब थ्योरी कि भाई ये सीखने के सिद्धांत है, लर्निंग है, ठीक है, तो अधिगम के सिद्धांत से जुड़े हैं। तो 2017 में आया था ये यूपी टेट में। अभी यूपी टेट में, सी टेट में, किसी भी एग्जाम में आ सकते हैं क्योंकि ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ठीक है। यहाँ पर नहीं दे रखा उससे कोई मतलब नहीं है, ठीक है। तो I hope कि आपको ये पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा, क्वेश्चन आंसर भी समझ में आ गए होंगे, और एग्जाम में जब भी इस तरह से इससे कोई क्वेश्चन आएगा आप बिल्कुल भी उसे गलत नहीं करोगे, मेरी उम्मीद है। तो फ्रेंड्स चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आप पहली बार चैनल पर हैं, और बेल आइकन जरूर दबाइए और कमेंट करके बताइए कैसी लगी वीडियो आपको।